हे नमस्कार दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं Low Competition Keywords के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज की इस video में मैं आपको कुछ ऐसे Low Competition Keywords के बारे में बताऊंगा जिन पर आपको Traffic ज़्यादा मिलेगा और कंपटीशन बहुत ही लो देखने को मिलेगा। दोस्तों ऐसे कीवर्ड्स पर काम करना बेटर रहता है क्योंकि जब हम न्यू ब्लॉग स्टार्ट करते हैं तो बिल्कुल Traffic नहीं आता है। कई लोगों के मुझे कमेंट आते हैं कि हमने एडसेंस अप्रूवल तो ले लिया लेकिन हमारी वेबसाइट पर बिल्कुल जीरो Traffic आ रहा है, जिससे उनकी अर्निंग नहीं होती है या फिर उनको कोई एड लिमिट है वो लग जाती है। तो दोस्तों आज की इस video में मैं आपको ऐसे कीवर्ड्स बताऊंगा, इस पर अगर आप काम करते हैं तो डेफिनेटली आपकी ब्लॉग या वेबसाइट पर Traffic आना शुरू हो जाएगा। दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों video शुरू करने से पहले जो लोग भी हमारे चैनल पर न्यू है वो नीचे का लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं Low Competition Keywords के बारे में। तो दोस्तों हम जब स्टार्टिंग में ब्लॉग बनाते हैं तो हम High Competition Keywords और high cpc keywords पर काम करना स्टार्ट करते हैं, जिससे हमारी जो साइट है उस पर बिल्कुल Traffic नहीं आता है क्योंकि हमें ज़्यादा अर्निंग करनी होती है इसलिए। तो आपको क्या करना है कि स्टार्टिंग में आपको अर्निंग बिल्कुल नहीं देखनी है, ऐसे कीवर्ड्स पर काम करना है जिनका कंपटीशन यानी कि डिफ़िकल्टी बिल्कुल ज़ीरो हो। ऐसे कीवर्ड्स पर अगर आप काम करोगे तो आपकी साइट पर Traffic आ जाएगा और आपकी अर्निंग है वो भी हो जाएगी। अगर आप हार्ड जो कीवर्ड होते हैं उन पर काम करना स्टार्ट करोगे तो ना ही आपकी साइट पर Traffic आएगा और ना ही आपकी अर्निंग होगी। दोस्तों मुझे कई सारे लोगों के कमेंट्स आते हैं या फिर इंस्टाग्राम पर मैसेज आता है कि भाई हमारा एडसेंस अप्रूव्ड है लेकिन अर्निंग है वो बिल्कुल ज़ीरो हो रही है। तो दोस्तों ऐसे में आपको इन कीवर्ड्स पर काम करना चाहिए। मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप एफिलिएट मार्केटिंग यूज़ कर रहे हैं या फिर एडसेंस की एड्स यूज़ कर रहे हैं तो आपको किन किन कीवर्ड्स पर काम करना चाहिए। तो चलिए हम चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और जानते हैं ऐसे कीवर्ड्स के बारे में। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको गूगल सर्च में ये जो कीवर्ड है उनकी डिफ़िकल्टी क्या है और उन पर Traffic क्या है वो आपको दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैंने गूगल सिलेक्ट कर लिया है और कंट्री मैंने यहाँ पर इंडिया सिलेक्ट की है ताकि हम इंडियन की ही जो कीवर्ड रैंकिंग है वो आपको यहाँ पर देखने को मिले। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहला हमारा जो कीवर्ड है वो मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ। तो हमारा जो पहला कीवर्ड है वो है how to check Vodafone balance. तो यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ how to check Vodafone balance. तो दोस्तों यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, अगर आपको कोई भी कीवर्ड चेक करना हो तो ये टूल पेड है, ये आपको पता होगा। ये 299 में एक मंथ के लिए मिलता है अगर आप ग्रुप एसईओ टूल से बाय करते हैं तो। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो कीवर्ड है how to check Vodafone balance, इसकी डिफ़िकल्टी बिल्कुल ज़ीरो यानी कि दो है और इसका मंथली सर्च वॉल्यूम आप देख सकते हैं यहाँ पर 15K है और सीपीसी आप यहाँ पर देख सकते हैं अच्छी खासी सीपीसी भी मिल रही है। और ये जो ग्लोबल वॉल्यूम है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ये वॉल्यूम देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर आपको सीपीसी पर ध्यान बिल्कुल नहीं देखना है स्टार्टिंग में। अगर आप काम कर रहे हैं तो आपको ऐसे ही लॉन्ग टेल कीवर्ड्स पर ज़्यादा वर्क करना है। और ये जो टेक साइट है, न्यूज़ साइट है, उन सभी पे ये जो कीवर्ड है वो इम्प्लीमेंट हो सकता है। और दोस्तों कीवर्ड इम्प्लीमेंट कैसे करते हैं जिससे हमारी साइट है वो रैंक हो जाए उस कीवर्ड पर, तो उसके लिए आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि मैं एक सेपरेट वीडियो लाऊं, तो उस पर मैं एक वीडियो स्पेशल बना दूंगा आप लोगों के लिए कि कीवर्ड को अपने पोस्ट में किस तरह इम्प्लीमेंट करते हैं ताकि हमारी साइट रैंक हो जाए और ऐसे जीरो डिफ़िकल्टी कीवर्ड्स पर कैसे काम करते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा पहला keyword how to check Vodafone balance, यहाँ पर आपने देख लिया। दोस्तों अब मैं आपको यहाँ पर दूसरा कीवर्ड भी दिखा देता हूँ। दूसरा कीवर्ड यहाँ पर मैंने डिफरेंट डिफरेंट साइट के लिए यहाँ पर मैंने कीवर्ड आपको बताए हैं दोस्तों। तो यहाँ पर दूसरा जो कीवर्ड है वो है एसएससी फुल फॉर्म। आपको पता होगा कि जो फुल फॉर्म साइट है वो बीच में बहुत ज़्यादा चल रही थी, लेकिन दोस्तों इस ये जो कीवर्ड्स है आप इसकी डिफ़िकल्टी यहाँ पर देख सकते हैं जीरो है और इस यहाँ पर इसका वॉल्यूम है वो थर्टी एट के है और सीपीसी भी अच्छी खासी मिल रही है और क्लिक्स आप देख सकते हैं इसके 9.1 के है और ग्लोबल वॉल्यूम जो है इसका वो भी यहाँ पर अच्छा है। लेकिन दोस्तों ये जो फुल फॉर्म साइट है उसके लिए हमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि अगर हम कोई भी फुल फॉर्म सर्च करते हैं तो वो गूगल खुद ही दिखा देता है उस चीज़ का फुल फॉर्म। तो ऐसे में हमारी जो मेहनत है वो बेकार चली जाती है, हमारी साइट पर कोई विजिट नहीं करता है। लेकिन दोस्तों कुछ ऐसे फुल फॉर्म से जो गूगल्स नहीं दिखाता है, तो आप उन फुल फॉर्म पर अगर काम करते हैं तो आपकी साइट ज़रूर रैंक हो जाएगी गूगल में और आपको भी अच्छा खासा Traffic मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर नीचे ये सारे क्वेश्चन है और सेम टर्म्स के यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये कीवर्ड्स भी यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं। तो इसकी जो कीवर्ड डिफ़िकल्टी वो ज़ीरो है बिल्कुल और इसका वॉल्यूम भी अच्छा खासा मिल रहा है। दोस्तों आपको सीपीसी बिल्कुल ध्यान में नहीं लेनी है, स्टार्टिंग में न्यू ब्लॉग है तो आपको पहले Traffic गेन करना है ऑर्गेनिक, उसके बाद ही आप आगे काम करोगे तो आपको अच्छी खासी Traffic और अर्निंग दोनों मिल जाएंगे। दोस्तों तीसरा जो हमारा कीवर्ड है वो कुछ मूवी साइट रिलेटेड है, क्योंकि मूवी साइट के लिए भी मैंने यहाँ पर कीवर्ड्स फाइंड आउट किए हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर तमिल रॉकर्स डब्ल्यू एस है वो यहाँ पर कीवर्ड है, इसको मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ। आप इसके वॉल्यूम्स और बाकी सारी चीज़ें देख सकते हैं। दोस्तों इसका जो कीवर्ड डिफ़िकल्टी है वो अभी मीडियम यानी कि ट्वेल्व हो गया है, पहले ये थोड़ा लो था अभी थोड़ा बढ़ गया है, लेकिन आप इसका वॉल्यूम देख लीजिए टू सिक्सटी फाइव के है। इसके लिए आपको ट्वेल्व है तो आपको थोड़ी ज़्यादा बैकलिंक्स बनानी पड़ेगी। यहाँ पर लिखा हुआ है तेरह बैकलिंक्स पर साइट रैंक कर जाएगी, लेकिन उससे ज़्यादा बनानी पड़ेगी और आर्टिकल भी अच्छा लिखना पड़ेगा। और दोस्तों हाँ, आपको इनकी लिंक बिल्कुल अपनी साइट में नहीं देनी है, ना ही गूगल एडसेंस अप्रूवल से पहले और ना ही अप्रूवल के बाद। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको पेनल्टी लग सकती है गूगल की तरफ से। तो ये चीज़ आप ध्यान रखें कि इनकी आप लिंक प्रोवाइड बिल्कुल ना करें।
आप अपनी साइट में जो इन्फॉर्मेटिव साइट है उनकी ही लिंक्स दे, ऐसी या फिर ऐप डाउनलोडिंग की जो भी लिंक्स होती है वो अपनी साइट में बिल्कुल ऐड ना करें, उससे आपकी साइट पर गलत इफेक्ट पड़ता है। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखें। दोस्तों ये मूवी साइट वालों के लिए है, जो मूवी रिव्यूज़ पर आर्टिकल्स लिखते हैं वो इन पर आर्टिकल लिख सकते हैं और इस आर्टिकल को अपनी साइट में इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। दोस्तों अब यहाँ पर हम चौथा जो कीवर्ड है वो देखने वाले हैं। वो पूरे वर्ल्ड में आपको अच्छा खासा सीपीसी देगा और जो लोग यहाँ पर अमेज़ोन एफिलिएट या फिर अदर कोई एफिलिएट यूज़ कर रहे हैं उन लोगों के लिए ये जो कीवर्ड है वो खास होने वाला है, क्योंकि इसकी डिफ़िकल्टी और वॉल्यूम बहुत ही अच्छा है। आप देख सकते हैं इसकी डिफ़िकल्टी सिक्स है और इसका वॉल्यूम है ट्वेंटी वन के है और क्लिक्स भी इस पर यहाँ पर देख सकते हैं पंद्रह के क्लिक्स आ रही है। तो ये अच्छा खासा है। अगर आप अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट एफिलिएट यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं दोस्तों तो आपको अच्छा खासा Traffic भी मिलेगा और यूनाइटेड स्टेट का यहाँ पर Traffic आपको देखने को मिल रहा है, तो आपकी सेल्स भी अच्छी होगी। तो आपको अमेज़न से या फिर फ्लिपकार्ट से अच्छा खासा कमीशन मिल जाएगा। तो आप ऑफिस टेबल के बारे में लिख सकते हैं, उनको बता सकते हैं कि कौन से बेस्ट जो ऑफिस टेबल है वो यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप लोग बता सकते हैं। तो इस तरह आप इस कीवर्ड पर काम करके एफिलिएट मार्केटिंग से भी अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। और अगर आप एडसेंस की एड्स लगा रखी है तो उसमें भी आपको सीपीसी आप यहाँ पर देख सकते हैं इतना सीपीसी मिल जाएगा और आपको क्लिक्स भी अच्छी खासी मिल जाती है, तो आपको अर्निंग भी बहुत ही ज़्यादा हो जाएगी। दोस्तों हमारा जो पांचवा और लास्ट कीवर्ड है वो थोड़ा डिफरेंट टाइप से मैं आपको दिखाऊंगा, क्योंकि उसमें मैं आपको उससे रिलेटेड जो भी कीवर्ड्स है वो भी दिखाना चाहता हूँ और वो भी आपको यहाँ पर जो कीवर्ड है वो आपको एफिलिएट मार्केटिंग और बाकी सब चीज़ों के लिए भी देखने को मिलेगा। अगर आप फ़ोन रिव्यू साइट बना रहे हैं या फिर कोई अंदर अदर चीज़ बना रहे हैं दोस्तों, तो वो आपको मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर सर्च कर लिया है बेस्ट फ़ोन अंडर, तो यहाँ पर इसकी जो डिफ़िकल्टी है वो देख लीजिए ट्वेंटी है। ये मेन कीवर्ड है, इसके लिए इसकी डिफ़िकल्टी इतनी ज़्यादा है। यहाँ पर हम इससे रिलेटेड कीवर्ड्स फाइंड आउट करेंगे और इसकी एक से दस तक की जो कीवर्ड डिफ़िकल्टी है उसमें हम देखेंगे दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारे कीवर्ड्स है बेस्ट फ़ोन अंडर फिफ्टीन के और ये सारे। तो मैं यहाँ पर कीवर्ड डिफ़िकल्टी यहाँ पर फ़िल्टर कर लेता हूँ, तो एक से दस तक हम रखेंगे। दोस्तों आपको स्टार्टिंग में ऐसे कीवर्ड्स पर काम करना है जिनकी डिफ़िकल्टी एक या दस से बीच में हो और जिनका सर्च वॉल्यूम आपको मंथली टू के से ज़्यादा मिल रहा हो और क्लिक्स भी उस पर अच्छी खासी मिल रही हो। ऐसे कीवर्ड पर आप काम करोगे तो आपको Traffic डेफिनेटली मिलने वाला है। आपको सीपीसी बिल्कुल ध्यान में नहीं लेना है स्टार्टिंग में, वरना आपकी अर्निंग नहीं होगी और Traffic भी आपकी बिल्कुल नहीं आने वाली। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका वॉल्यूम देख लो दोस्तों, और क्लिक्स भी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इतने वॉल्यूम पे कितनी क्लिक्स आ रही है। उसके बाद नीचे जो कीवर्ड्स है वो सारे एक से दस के बीच में ही आ रहे हैं। तो आप इन कीवर्ड्स पर काम करना चाहते हैं तो आप अपनी साइट पर अच्छा खासा Traffic ला सकते हैं।
लेकिन दोस्तों आप कोई एक कीवर्ड को लेके चले जाएंगे तो हो सकता है आपकी जो वो कीवर्ड है वो रैंक ना करे और ना ही आपकी साइट पर Traffic है। तो आपको कीवर्ड किस तरह इंप्लीमेंट करना है, बैकलिंक किस तरह बनानी है, ये सारी चीज़ें हैं वो आपको स्टेप बाय स्टेप करनी पड़ेगी, तभी आपकी साइट गूगल में रैंक होगी और तभी आपका जो भी कीवर्ड पर लिखा हुआ आर्टिकल है वो। दोस्तों I hope मैंने जो कीवर्ड्स बताए वो आपको Traffic लाने में हेल्पफुल होंगे और साथ में मैंने जो इन्फॉर्मेशन दी है वो भी आप ध्यान रखेंगे तो आपको Traffic लाने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। दोस्तों ऐसे ही Traffic और एडसेंस अर्निंग से रिलेटेड वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक बटन पर क्लिक जरूर करें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग video में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।